सिवान में महावीरी अखाड़ा जुलूस के दौरान युवक ख्यत्या मामले में रंजीत यादव उर्फ जेज़ यादव गिरफटार सिवान नगर थानशेत्र के प्रधान डाग घर समीप नौ सितंबर की देश शा महावीरी अखाड़ा जुलूस के दौरान बदमाशोरी नगर थानशेत्र के दीन दयाल नगर तुरुहा टोली निवासी रमेश गोण के पुत्र 18 वर्ष्य विकास कुमार सहा की चाकू से गोटकर हत्या कर दी थी मामले में पुलिस ने त्वरित कारिवाई करते हुए गटना में शामिल नामजत मुफजिल थानशेत्र के कंधवारा उतर टूला इवं वर्तमान श्री नगर निवासी रंजीत यादव और फजेजे यादव को आयोध्या पुरी से गुप्त सूचना के आधर पर गरफतार कर लिया गरफतार युवक से पुस्ताच के बाद उसे जेल भेजा और मामले में नगर थाना इंस्पेक्टर सुदर्शिन राम ने बताए कि मुफजिल थानशेत्र के आई उत्यापुरी विच्छा पिमारी का नाम जट अभी हुकतर रंजीत यादव और फजेजे यादव को गरफतार किया गया पुस्ताच के बाद उसे जेल भेजा गया सिवान से असर लाइफ के लिए परवेज अक्तर की रिपोर्ट देश और दुनिया की ऐसी ही खबरों को पाने के लिए जुड़े रही हमारे साथ और हाँ अगर आप वीजियो को फेस्बुक पर देख रहे हैं तो हमारे फेस्बुक पेज को लाइक करें और अगर आप YouTube पर देख रहे हैं तो YouTube चैनल को सबस्क्राइब करना मत बुलिए वीजियो को लाइक कीजिए, शेर कीजिए और अपने कमेंट सरुए